अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स आज हम आपकी एनवायरमेंटल स्टडीज़ बुक का chapter number five changing families पढ़ने जा रहे हैं। तो पेज नंबर है थर्टी फाइव। बच्चों, इस चैप्टर में हम ये समझेंगे कि एक फैमिली में किस किस्म की चेंज आ, आ जाती हैं जब भी किसी फैमिली में कोई खुशी का इवेंट होता है। चैप्टर पढ़ने से पहले हम देख लेंगे कि फैमिली हम किसे कहते हैं। What do you mean by a family यहाँ पे एक दिया हुआ है family word what do you mean by a family बच्चों फैमिली हम कहते हैं कि group of blood related people living together ऐसे लोगों का ग्रुप जिनका आपस में खून का रिश्ता होता है। Group of blood related people living together तो ये एक साथ एक ही घर में रहते हैं, इसे हम कहते हैं फैमिली जैसे आप अपने मम्मी पापा के साथ अपने घर में रहते हो और आपका दादा दादी वो भी आपके साथ रहते हैं तो ये एक फैमिली बनता है, इसे हम कहते हैं फैमिली। अच्छा फैमिली, इसी तरह इस चैप्टर में हम आगे पढ़ने जा रहे हैं दो फैमिलीज़ के बारे में। एक है निमी की फैमिली, दूसरे है यासिर की फैमिली। निमी एक गर्ल है और यासिर एक बॉय है। तो इन निमी और यासिर की फैमिलीज़ में कुछ ऐसे इवेंट्स होते हैं जिन इवेंट्स की वजह से इन फैमिलीज़ में कुछ चेंजेस आ जाती हैं। वो किस किस्म की चेंजेस है ये हम आगे देख लेंगे। तो बच्चों आप निकालो page number thirty five changing families का चैप्टर। तो यहाँ पे हम टेक्स्ट पढ़ेंगे। Here are some pictures of families. यहाँ पे इस पेज पे uh, कुछ families की पिक्चर्स दी हुई है। These are the families of Nimmi and Yasir. ये जो फैम ये फोटोग्राफ्स हैं ये निमी और यासिर की families के फोटोग्राफ्स हैं। तो इन फोटोग्राफ्स पे हम आ, ये लुक करेंगे। Let's look at these pictures. In photographs को हम देख लेंगे। Talk about what we see. तो हम इस चीज़ पे बात कर करेंगे कि हमने क्या देख लिया इन पिक्चर्स से और उस पे डिस्कस करेंगे। तो पहला है निमी की फैमिली के बारे में। ए न्यू अराइवल, एक नई आमद होती है, नई आमद होती है निमी की फैमिली में। नई आमद से यानी कोई नया इंसान इनकी फैमिली में आ जाता है निमी की फैमिली में। तो there is a great excitement in Nimmi's family. Text हम जब पढ़ते हैं there is a great excitement in Nimmi's family. Nimmi की फैमिली में एक बहुत बड़ी खुशी हो, होती है। एक्साइटमेंट मीन्स खुशी। तो निमी की फैमिली में एक बहुत बड़ी खुशी होती है। खुशी किस बात की होती है? She has a new baby sister. Nimmi की फैमिली में एक नया बच्चा पैदा होता है, निमी का, निमी की सिस्टर।
तो अगर हम इन पिक्चर्स पे देखते हैं तो पहली पिक्चर पे प्लस साइन लगा हुआ है। प्लस साइन से हमें पता चलता है कि ये जो पिक्चर है ये एक हॉस्पिटल की पिक्चर है, यानी निम्मी की जो बेबी सिस्टर उसकी बर्थ, उसकी पैदाइश कहाँ होती है? हॉस्पिटल में होती है। तो दूसरी पिक्चर में है निम्मी, कुछ लोग, एक है निम्मी का फादर और है निम्मी की मदर, निम्मी की ग्रैंड मदर दादी माँ और ख़ुद निम्मी। और जो रेड से यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है ये है न्यू बेबी, निम्मी की बेबी सिस्टर। तो ये इसके अलावा निम्मी का एक और रिलेटिव होता है, निम्मी का अंकल। तो अब कुल कितने लोग ये आ गए जब एक बेबी सिस्टर की पैदाइश होती है इन इनके घर में, तो ये अब कितने लो, लोग टोटल आ गए, कितने मेंबर्स, फैमिली मेंबर्स आ गए। एक निम्मी का फादर, सेकंड निम्मी की मम्मा, थर्ड निम्मी की ग्रैंड माँ, फोर्थ निम्मी का अंकल, फिफ्थ निम्मी खुद और छठ सिक्स्थ न्यू बेबी। तो ये टोटल सिक्स फैमिली मेंबर्स आते हैं निम्मी की फैमिली में। तो इस तरह हम बाकी पिक्चर्स भी देख लेंगे आगे। Look at the pictures and write. अब हमें ये आ, किताब वाला हमसे आ, कहता है कि आप इन पिक्चर्स को देख लो और आप कुछ क्वेश्चन के आंसर्स देने हैं हमें। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, who were the members of Nimmi's family before the arrival of her baby sister. Nimmi की फैमिली में कौन कौन से फैमिली मेंबर्स थे जब उसकी बेबी उसकी बेबी सिस्टर का अभी बर्थ नहीं हुआ था, अभी बेबी सिस्टर पैदा नहीं हुई थी, उससे पहले निम्मी की फैमिली में कौन कौन सा फैमिली मेंबर था। <clears throat> तो अभी मैंने आपको बताया, एक तो निम्मी का फादर, दूसरा निम्मी की मदर, थर्ड निम्मी की ग्रैंड मदर, फोर्थ निम्मी का अंकल और ख़ुद निम्मी। यानी बच्चा पैदा होने से पहले, बेबी सिस्टर पैदा होने से पहले निम्मी की फैमिली में फाइव फैमिली मेंबर्स थे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है Nimmi's father, mother, grandmother, uncle and Nimmi. तो ये टोटल हो गए फाइव फैमिली मेंबर्स। तो अब नेक्स्ट पेज पे हम जाएंगे, page number thirty six. Page number thirty six पे एक और क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे, how many members are there in Nimmi's family now. अब जब बच्चे की पैदाइश होगी, निम्मी की जो बेबी सिस्टर उसकी बर्थ हो गई, अब ये टोटल कितने आ गई? तो पहले ये पांच थे, अब निम्मी की बेबी सिस्टर भी है, ये मिला के अब कितने मेंबर्स हो गए? Six family members. एक निम्मी का पापा, निम्मी की मम्मा, निम्मी की ग्रैंड मदर, निम्मी खुद, निम्मी का अंकल और निम्मी की बेबी सिस्टर। ये टोटल अब आ गए सिक्स फैमिली मेंबर्स। पहले पांच थे, अब बच्चे की पैदाइश के बाद अब ये छः मेंबर्स हो गए। तो यहाँ पे लिखेंगे सिक्स फैमिली मेंबर्स। तो आगे चलते हैं हम, लेट्स टॉक.
हाउ पहला पॉइंट है यहाँ पे, how do you think, आप कैसे सोच लेते हैं, क्या सोचते हैं आप इसके बारे में कि the lives of Nimmi's family members have changed after the arrival of the new baby. For example कि जो निम्मी की फैमिली मेम्बर, निम्मी के जो फैमिली मेम्बर्स हैं उनकी ये ज़िंदगी में कुछ चेंज आ गई, कुछ चेंज तब्दीलियाँ आ गई। कब आ गई तब्दीलियाँ? जब उनके घर में बेबी सिस्टर की पैदाइश हुई। For example point number one, किस किस्म की तब्दीलियाँ आ गई ये हम देख लेंगे, तो ये हम डिस्कस कर लेंगे। पहला पॉइंट है यहाँ पे, how how will Nimmi spend her day now. अब जब निम्मी के घर में बेबी सिस्टर की पैदाइश होगी, अब निम्मी की ये जो निम्मी अपना टाइम अप, अपना दिन कैसे गुजारेगी। तो निम्मी तो पहले अगर वो स्कूल जाती थी, अपने फ्रेंड्स के साथ खेलती थी, अपना होमवर्क करती थी, ये तो उसका रूटीन वर्क था। अब निम्मी एक और काम निम्मी की ज़िंदगी में आ गया, निम्मी की डेली रूटीन में एक और काम आ गया, वो काम है निम्मी will spend, हम लिखेंगे Nimmi will spend her day playing with her baby sister. Nimmi अपना दिन अपनी डेली रूटीन वर्क के अलावा अपना टाइम, कुछ टाइम अपनी इस बेबी सिस्टर के साथ खेलने में भी गुजारेगी। तो आई ना अब चेंज निम्मी की लाइफ में। पहले वो काम करती थी, होमवर्क करती थी, स्कूल का काम करती थी, अपने फ्रेंड्स के साथ खेलती थी। अब एक और काम उसकी इस डेली रूटीन में ऐड हुआ कि अपनी बेबी सिस्टर के साथ खेलना। तो ये चेंज आ गया निम्मी की, ये चेंज आ गई निम्मी की लाइफ में। तो next point, what new work will her mother do now. Nimmi की जो मदर है, माँ है, वो कौन सा काम, नया काम करेगी अब। पहले तो वो ऑलरेडी काम करती होगी अपना ये हाउस वर्क, फैमिली मेम्बर्स के लिए खाना पकाना, निम्मी का केयर करना, बाकी फैमिली मेम्बर्स का केयर करना। अब कौन सा नया काम वो करेगी? तो अगर हम देख लेंगे, बेबी बेबी सिस्टर की बर्थ हुई है, निम्मी की बेबी सिस्टर की बर्थ हुई है, उसका केयर करना, उसकी मदर, निम्मी की मदर अब इस बच्चे का, नवज़ायदा बच्चे का, न्यू बॉर्न बेबी का केयर करेगी। तो ये हुआ ना इसकी, इस डेली रूटीन में, निम्मी की मदर की डेली रूटीन में भी एक एडिशन हुआ, एक और काम आ गया, बच्चे का केयर करना। तो अब इसकी लाइफ में भी चेंज, इसकी डेली रूटीन में भी चेंज।
तो तीसरा पॉइंट है there will be तो हम लिखेंगे यहाँ पे her mother will take care of the new born baby Nimi की माँ अपने नवजादा बच्चे की बच्चे का केयर करेगी। तो तीसरा पॉइंट है there will be a change in the daily work of Nimi's father Nimi's father के डेली वर्क में भी या इसी तरह ग्रैंड मदर और अंकल के डेली डेली वर्क में भी अब चेंज होगा तब्दीली आएगी। कब तब्दीली तब्दीली आएगी? जब इनके घर में न्यू बेबी की बर्थ होगी। तो इनकी लाइफ में भी, इनकी डेली रूटीन में भी चेंज आएगी। अपने काम के अलावा ये इस बेबी बच्चे के साथ खेलेंगे, इसका केयर करेंगे। They will spend their time in playing and taking care of new born baby तो इनके इस डेली रूटीन में भी एडिशन हुआ। एक और काम आ गया। तो इस तरह इनकी लाइफ में भी चेंज आ गया, तब्दीली आ गई। तो नेक्स्ट है has a small brother or sister been born in your home or in any house in your neighbourhood क्या आपके घर में या आपके किसी हमसाए के घर में किसी छोटे बच्चे का जन्म हुआ है, चाहे वो आपका भाई हो या आपकी बहन? तो अगर बर्थ हुआ है, पैदा हुआ है कोई आपके घर में या आपके किसी हमसाए के घर में तो हमें बताना है। तो अब हमें देखना है कि how does it feel to have a new baby at home कि अगर किसी के घर में बच्चा पैदा होता है नया बच्चा पैदा होता है, उस फैमिली में कैसा फील होता है? तो हम लिख सकते हैं पहले हमें बताना है कि क्या आपकी फैमिली में कोई बेबी न्यू बेबी बॉर्न हुआ है कि नहीं? तो अगर हुआ है तो हम यस लिखेंगे, अगर नहीं हुआ तो नो लिखेंगे। तो हम लिखेंगे यहाँ पे yes a baby girl is born in my neighbourhood हमारे किसी हमसाए के घर में एक बेबी न्यू बेबी बॉर्न हुआ है। तो नेक्स्ट हमें बताना है कि how have things changed at home with new baby how does it feel to have a new baby at home तो कैसा लगता है जब एक नया बच्चा घर में आता है? तो खुशियाँ ही खुशियाँ होती है जब भी किसी घर में कोई नया बच्चा पैदा होता है। तो इसके बाद है, हम लिखेंगे यहाँ पे आंसर में the family feels very happy when a new baby is born तो ये पूरी की पूरी फैमिली खुश हो जाती है जिस फैमिली में कोई बच्चा पैदा होता है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन हमें यहाँ पे <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है कि Find out all find out all about the youngest child in your home or in the home of a relative then write. अगर आपके घर में कोई छोटा सा बच्चा पैदा हुआ या कोई सबसे छोटा जो बच्चा है या आपके किसी रिलेटिव के घर में कोई सबसे छोटा बच्चा है, इसके बारे में हमें लिखना है। क्या लिखना है? पॉइंट वन यहाँ पे है when was the baby born, ये बच्चा कब पैदा हुआ? एक महीना पहले अगर पैदा हुआ है तो हम लिखेंगे the baby was baby was born about one month ago. दो महीने पहले अगर कोई बच्चा पैदा हुआ तो हम लिखेंगे baby was born about two months ago. अगर किसी फैमिली में कोई बच्चा आपकी फैमिली में या आपके किसी रिलेटिव के फैमिली में कोई नया बच्चा पैदा हुआ है तो एक हफ्ते पहले पैदा हुआ है, हम लिखेंगे baby was born about a week ago. इसके बाद है next, is the baby a boy or a girl. क्या जो नया बच्चा पैदा हुआ आपके घर में या आपके किसी रिलेटिव के घर में, क्या वो बॉय है कि गर्ल है? अगर बॉय है तो हम लिखेंगे the newly born baby is a boy. अगर गर्ल है तो लिखेंगे the newly born baby is a girl. तो हमने यहाँ पे लिखा है the newly born baby is a girl. इसके बाद next, how are you related to him or her. आपकी उसके साथ आ, कौन सी रिलेशन है, आप उसकी क्या लगते हो? अगर या ब्रदर और सिस्टर, यहाँ पे हमने लिखा है I am her brother, तो ये रिलेशन होती है। तो इसके बाद next page, page number thirty seven पे है कुछ और क्वेश्चंस कि अगर आपकी फैमिली में या आपकी किसी रिलेटिव के फैमिली में कोई सबसे छोटा बच्चा है तो इसके बारे में हम लिख रहे हैं। यहाँ पे है एक और question, where was the baby born. तो बेबी, ये जो बेबी ये नया बेबी या सबसे छोटा बच्चा आपकी फैमिली में है, इसकी बर्थ कहाँ पे हुई है, इसकी पैदाइश कहाँ पे हुई है। यूजुअली बच्चों आज के दौर में बच्चों की पैदाइश बर्थ ज़्यादातर होती है हॉस्पिटल्स में। तो पहले पहले क्या होता था, घरों में ही बच्चों की पैदाइश होती थी पहले ज़माने में। आज के दौर में हॉस्पिटल्स में बच्चों की बर्थ होती है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे the baby was born in a hospital. इसके बाद next, who does the baby look like. ये जो बच्चा आपकी फैमिली में नया ये न्यू बॉर्न बेबी है या आपकी किसी रिलेटिव की फैमिली में है तो ये uh, किस जैसा लगता है, uh, या तो अपनी मम्मा का मम्मा का जैसा या अपने पापा के जैसा uh, इसकी शक्ल है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे baby looks like her mother और हर फादर। तो यहाँ पे लिखा है baby looks like her mother. इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the colour of his or her hair. ये जो नया बच्चा पैदा होता है, न्यू बॉर्न बेबी होता है, तो इसके हेयर्स का कलर कैसा होता है, इसके ये बालों का कलर कैसा होता है। तो बालों का कलर यूजुअली जो नवज़ायदा बच्चे होते हैं, न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं, उनके बालों का कलर होता है ब्लैक।
कुछ का ब्राउन भी होता है। तो यहाँ पे लिखा है the colour of her hair is black. Next question है what is the colour of his or her eye eyes. उसकी आँखों का कलर कैसा होता है? जो नया बच्चा पैदा होता है, न्यू बॉर्न बेबी जो होता है, इसकी आँखों का कलर कैसा होता है? तो आँखों का कलर भी ब्लैक ही होता है, यूजुअली ब्लैक ही होता है, काला का, काला कलर होता है न्यू बॉर्न बेबी की आँखों का। इसके बाद next question, does the baby have any teeth. ये जो बच्चा पैदा होता है, नया बच्चा, क्या इसके मुँह में दांत होते हैं? नहीं, नो, इस नो हम लिखेंगे the no no the baby do not have teeth, क्योंकि जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं उनके मुँह में दांत नहीं होते। जब एक बच्चा सात या आठ या नाइन मंथ्स का हो जाता है तब जाके उसके मुँह में दांत आ जाते हैं, जिन्हें हम मिल्क टीथ कहते हैं। इसके बाद है next question, what is the colour of what is the baby's skin colour. ये जो बच्चा पैदा होता है इसकी स्किन का कलर कैसा होता है? स्किन का कलर जो नवज़ादा बच्चे होते हैं, न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं, उनकी स्किन का जो कलर होता है वो रेड, थोड़ा रेड होता है। तो हम यहाँ पे लिख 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 सक लिख सकते हैं reddish, red colour, reddish purple colour होता है। तो यहाँ पे पिंक लिखा हुआ है, ये पिंक इस इनका कलर जो स्किन कलर होता है वो रेड होता है। पिंक नहीं लिखेंगे आप, आप रेड लिखेंगे यहाँ पे। तो इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है how many hours a day does the baby sleep. ये जो नवज़ादा बच्चा होता है, न्यू बॉर्न बेबी होता है, तो ये कितने घंटों तक एक दिन में सोता है? तो बच्चे ज़्यादातर जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं ये ज़्यादातर दिन में ज़्यादा टाइम सोते हैं। अपनी माँ का दूध पीते हैं, दूध पीने के बाद ये फिर सो जाते हैं। तकरीबन almost the baby sleeps more than fifteen hours a day. एक दिन में एक बच्चा पंद्रह घंटों से ज़्यादा नींद करता है। तो ये ज़्यादा नींद करना उस बच्चे की सेहत के लिए भी ठीक है, नवज़ायदा बच्चों की सेहत के लिए ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हमें ये पूछता है what different sounds does the baby make. ये जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं ये कौन सा ये कौन सी आवाज़ें ज़्यादा निकालते हैं? तो ये ज़्यादातर क्राई करते हैं, हम लिख सकते हैं ही और she cries, ये ज़्यादातर चिल्लाते हैं, क्राई करते हैं और भी कुछ किस्म की साउंड्स निकालते हैं, क्योंकि ये बात नहीं कर सकते हैं जब तक ये तकरीबन दो साल के हो जाते हैं तब जाके ये बात करते हैं, डेढ़ साल के हो जाते हैं तब जाके बात करते हैं। तो he or she cries and produces various sounds.
इसके बाद <clears throat> फिर ये पूछता है हमें who does the baby stay with most of the time. ये जो न्यू बॉर्न बेबीज़ होते हैं ये ज़्यादा टाइम अपनी फैमिली में किसके साथ स्टे करते हैं, किसके साथ ज़्यादा रहते हैं। तो ऑब्वियसली न्यू बॉर्न बेबीज़ अपनी मदर के साथ ही ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं, ज़्यादा टाइम रहते हैं। तो the baby mostly stays with her mother. तो लास्ट पे हमें stick a photograph of a baby of the baby और draw a picture in your notebook. तो एक किसी बच्चे का आप फोटोग्राफ यहाँ पे पेस्ट करोगे, अगर फोटोग्राफ इस न्यू बॉर्न बेबी का फोटोग्राफ नहीं है तो आप एक पिक्चर बनाओगे यहाँ पे, यहाँ पे आप एक पिक्चर बनाओगे एक न्यू बॉर्न बेबी की अपनी नोटबुक पे। तो इस तरह से हमें ये टॉपिक कंप्लीट होता है निम्मी की फैमिली के बारे में। इस चैप्टर का पार्ट वन निम्मी के फैमिली के बारे में कि कौन कौन सी चेंजेस निम्मी की फैमिली में आ गई जब इनके घर में एक नए बच्चे का अराइवल हुआ, नए बच्चे की आमद हो हुई। तो इस तरह ये ये टॉपिक कंप्लीट होता है। आप इस टॉपिक को फिर से रिवाइज़ करोगे, दो तीन बार रिवाइज़ करोगे ताकि आपको ये पता चले कि कौन कौन सी चेंजेस एक फैमिली में आ जाती हैं। तो thanks a lot students, stay safe, stay blessed.